सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। गोस्वामी तुलसीदास जी के दोहे अर्थ सहित। दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान, तुलसी दया न छोड़िए जब तक घट में प्राण। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि धर्म दया भावना से उत्पन्न होता है और अभिमान जो सिर्फ पाप को ही जन्म देता है। जब तक मनुष्य के शरीर में प्राण रहते हैं तब तक मनुष्य को दया भावना कभी नहीं छोड़नी चाहिए। राम नाम मणि दीप धरु, जीह देहरी द्वार, तुलसी भीतर बाहर रहूं, जो चाहसी उजियार। तुलसीदास जी कहते हैं कि हे मनुष्य, यदि तुम अपने अंदर और बाहर दोनों तरफ अगर उजाला चाहते हो तो अपनी मुख रूपी द्वार की जीभ रूपी देहली पर राम नाम रूपी मणि दीप को रखो। शरणागत कहूँ जे तजही, निजयन हित अनुमानी, ते नर पाबर पापमय, तिनहि बिलोकति हानि। जो व्यक्ति अपने अहित का अनुमान करके शरण में आए हुए का त्याग कर देते हैं, वे क्षुद्र और पापमय होते हैं। इनको देखना भी सही नहीं है, इनको देखने से भी पाप लगता है। काम क्रोध मद लोभ की जौलो मन में खान, अतौलो पंडित मूरखों, तुलसी एक समान। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि जब तक किसी भी व्यक्ति के मन में काम वासना की भावना, लालच, गुस्सा और अहंकार से भरा रहता है, तब तक उस, उस व्यक्ति और ज्ञानी में कोई अंतर नहीं होता, दोनों ही एक समान होते हैं। तुलसी मीठे बचन ते।
सुख उपजत चहुओर। अब वसीकरण एक मंत्र है, परिहरु बचन कठोर। तुलसीदास जी कहते हैं कि मीठे वचन सही और सुख को उत्पन्न करते हैं, ये सभी और सुख फैलाते हैं। तुलसीदास जी कहते हैं कि मीठे वचन किसी को अपने वश में करने का अच्छा मंत्र है, इसलिए सभी लोगों को कठोर वचन का को त्याग कर मीठे वचन बोलने चाहिए। तो बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो।